नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपनी YouTube channel PFP में। Weekly Q&A Session की शुरुआत करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, क्या LTTS 3000 आ सकता है, क्या डीमार्ट 3300 आ सकता है और क्या नौकरी 3750 के लेवल पर आ सकता है? तो सबसे पहले LTTS के चार्ट पर चलते हैं। LTTS का चार्ट आप देख सकते हैं, नीचे के लेवल से 3000 के लेवल से रैली देखने को मिली, 3750, 4000 तक गया, स्टॉक में गिरावट देखने को मिली। यहाँ पर आपको एक ब्रेकआउट देखने को मिला, तो ये जो सपोर्ट लेवल था ये 3500 का लेवल था। स्टॉक ऊपर गया लेकिन वापस अभी नीचे आता हुआ नजर आता है। तो सबसे पहले तो 3500 का लेवल एज अ सपोर्ट देखने को मिलेगा। अभी तक तो ये लेवल टच भी नहीं हुआ है, यहाँ पर किस हिसाब से प्राइस एक्शन बनता है उस पर डिपेंड करता है। अभी से हम 3000 के बारे में बात नहीं कर सकते हैं। अगर ये कॉन्सोलिडेट करके नीचे आ जाता है तो ऑफकोर्स 3000 आ सकता है, लेकिन अभी तक तो ये टच भी नहीं किया है, तो अभी से आगे के बारे में हम प्लान नहीं कर सकते हैं। नौकरी के बारे में बात करें तो नौकरी के चार्ट पर आप देख पाएंगे आपको एक ट्रायंगल पैटर्न बनता हुआ नजर आता है। ऊपर के लेवल से सेलिंग प्रेशर काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है, कंपेरेटिवली यहाँ पर नीचे के लेवल से इतना बाइंग प्रेशर देखने को नहीं मिल रहा है। आप कह रहे हैं 3750 के आ सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। अभी स्टॉक आपको सिर्फ दो सौ रुपये ऊपर ट्रेड करता हुआ नजर आता है। इनफैक्ट अगर 3750 आता है और ये लेवल टूट जाता है तो यहाँ पर बड़ी गिरावट देखने को मिल सकती है, क्योंकि ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है और इसके नीचे अगर कोई कैंडल क्लोज हो जाती है तो स्टॉक आपको 3250 तक भी आता हुआ नजर आ सकता है। डीमार्ट के बारे में बात करें तो डीमार्ट में आप देख पाएंगे तेजी देखने को मिली, बेस बनाकर नीचे आया, गिरावट हुई, यहाँ पर रिकवरी देखने को मिली, स्टॉक वापस नीचे आया, ये लो टूटता हुआ नजर आया। तो मैंने तो पर्सनली एक्सपेक्ट किया था कि स्टॉक नीचे आएगा और एटलीस्ट साढ़े तीन हज़ार तो आना चाहिए, क्योंकि यहीं से रैली आई थी तो ये सपोर्ट है, तो इतना स्टॉक आपको नीचे आता हुआ नजर आ सकता है। लेकिन रिकवरी काफ़ी अच्छी देखने को मिली, नेक्स्ट वीक ही स्टॉक आपको रिकवर होता हुआ नजर आया। तो अभी यहाँ पर चांसेस हैं कि चार हज़ार दो सौ पचास के टूटने पर स्टॉक आपको रैली करता हुआ नजर आ सकता है। लेकिन अगर ये स्टॉक वापस नीचे आ जाता है और ये लेवल तोड़ देता है तो ऑफकोर्स साढ़े तीन हज़ार तक तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। जिस कंपनी का ईटीएफ रहता है वो क्या कभी बंद हो सकती है, और अगर बंद हो जाए तो फिर अपने पैसों का क्या होगा? और ईटीएफ में डिविडेंड नहीं मिलता पर कंपनी को तो मिलता होगा, इस पर आपका क्या व्यू है? देखिए कंपनी का जो ईटीएफ हो क्या कभी वो बंद हो सकता है? तो ऐसा तभी होता है जब वो म्यूचुअल फंड कंपनी बंद हो जाएगी। और जब भी कोई म्यूचुअल फंड कंपनी डिसाइड कर रही है कि भाई अपना बिजनेस बंद करना है, तो जितना भी उसके पास एसेट अंडर मैनेजमेंट है, जितने भी यूनिट होल्डर्स हैं, जितना भी उन्होंने निवेश किया है, वो सारा पैसा उनको वापस देना पड़ता है, तभी वो यहाँ पर अपने कंपनी को बंद कर पाएंगे, अपने बिजनेस को बंद पर, बंद कर पाएंगे। तो पैसे डूबने का तो यहाँ पर चांस काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है। और ईटीएफ में डिविडेंड नहीं मिलता है पर कंपनी को तो मिलता होगा, तो ऑफकोर्स यहाँ पर कंपनी को तो जो एसेट मैनेजमेंट कंपनी उसको तो डिविडेंड मिलता होगा। लेकिन देखिए यहाँ पर हमारे कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा कम हो जाते हैं, सौ, डेढ़ सौ, दो सौ रुपये में आपको ईटीएफ मिल जाता है, एलोकेशन का पूरा वहाँ पर ख्याल रखा जाता है। लेकिन अगर आप यही सेम सिचुएशन खुद अपनी तरफ से करना चाहेंगे तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा पैसा लगेगा, एलोकेशन को मैनेज करना पड़ेगा, टाइम देना पड़ेगा। तो अगर ये थोड़ा बहुत कॉस्ट चला भी जाता है तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है।
जुबिलेंट फूड का और पॉलीकैब का आपने पुट बेचा है, ये हम बाद में डिस्कस करते हैं। nifty का 20,000 का कॉल बेचा है आपने ईयरली एक्सपायरी का 2023 का 555 पे, तो क्या ये सेफ है? तो देखिए 2023 में अब क्या होगा बताना तो ऑफकोर्स मुश्किल है, लेकिन अभी तो ट्रेंड बुलिश चल रहा है, उसमें कोई डाउट नहीं है। अभी जो गिरावट आपको देखने को मिली, हज़ार पॉइंट आपको nifty नीचे आता हुआ नजर आया, उससे थोड़ी सी आपको ट्रेंड वीक होता हुआ नजर आया, मोमेंटम वीक होता हुआ नजर आया, स्पेशली ट्रेंड अभी भी ओवरऑल अच्छा ही चल रहा है। तो बीस हज़ार का कॉल अगर आप वन साइडेड बेच रहे हैं, डायरेक्शनल कॉल सेलिंग कर रहे हैं, तो इतना ज़्यादा प्रेफरेबल नहीं है। आप एटलीस्ट यहाँ पर साथ में पुट भी बेचिए, ट्रायंगल बनाकर रखिए, जिससे थोड़ा बहुत हेज आपको मिल जाएगा। एक और क्वेश्चन ये है कि nifty अगर गैप अप होता है तो क्या कॉल बेचना चाहिए और गैप डाउन होता है तो क्या पुट बेचना चाहिए 200 पॉइंट दूर का, क्या ये अच्छी स्ट्रेटेजी है और अगर ऐसा करना चाहिए तो वीकली में करना चाहिए या फिर मंथली में करना चाहिए? तो जनरली अगर आप ऐसा करना ही चाहते हैं, ये जनरली इंट्राडे की स्ट्रैटेजी है, अगर आप ऐसा करना चाहते हैं तो वीकली में करना चाहिए, क्योंकि वहाँ पर आपको डी के जल्दी मिल जाता है। अब ये बात है कि भाई ऐसा करना चाहिए नहीं, ये डिपेंड करता है कि मार्केट में प्राइस एक्शन किस हिसाब से बन रहा है। मान लेते हैं कि nifty में कुछ इस हिसाब से प्राइस एक्शन बनता हुआ नजर आया, अब यहाँ पर अगर गैप अप हो चुका है तो ये ब्रेकआउट ऑलरेडी हो चुका है और यहाँ से मार्केट कंटिन्यूसली थोड़ा बहुत ऊपर और जा सकता है, 200-300 पॉइंट की भी रैली आपको देखने को मिल सकती है। तो ऐसी सिचुएशन में तो गैप अप होने पर कॉल बेचने का कोई मतलब नहीं है, लेकिन मान लेते हैं मार्केट की सिचुएशन कुछ इस हिसाब से आपको देखने को मिल रही है, यहाँ पर मार्केट रिकवर किया, ये रेजिस्टेंस है, यहाँ पर गैप अप हो गया, तो यहाँ पर कॉल बेचने का सेंस बनता है क्योंकि रेजिस्टेंस पे आपको गैप अप देखने को मिला है, नीचे के लेवल से बाइंग आ रही है, रेजिस्टेंस है, तो यहाँ पर आप कॉल बेचने के बारे में सोच सकते हैं। डिपेंड करता है प्राइस एक्शन क्या बता रहा है। अब जुबिलेंट फूड का आपने 480 का पुट और पॉलीकैब का 2400 का पुट बेचा है, तो जुबिलेंट में आप देख सकते हैं कि 500 का लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, प्राइस एक्शन बनाकर स्टॉक ऊपर गया था, स्टॉक कंटिन्यूसली नीचे आ रहा है, कोई खास रिकवरी नहीं आई है, ये सपोर्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ पर थोड़ी बहुत तेज़ी हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो इस हिसाब से अगर आप 480 का पुट बेचते हैं तो रिलेटिवली सेफ पोजीशन आपने बनाई है। पॉलीकैब के बारे में बात करें तो यहाँ पर थोड़ा सा रिस्क नजर आता है क्योंकि स्टॉक में आप देख पाएंगे एक बड़ा ब्रेकआउट देखने को मिला था, एक डेढ़ साल का ये ब्रेकआउट था, लेकिन ये ब्रेकआउट फेल होता हुआ नजर आया, शार्प सेल ऑफ देखने को मिला, एक पॉज कैंडल बन चुकी है। अगर ये लो टूट जाता है जो कि है 2500 का लो, तो ये स्टॉक आपको 2300 की तरफ बढ़ता हुआ नजर आ सकता है, 2350 की तरफ बढ़ता हुआ नजर आ सकता है। तो प्रेफर ये कीजिए अगर 2500 के नीचे आता है तो पुट में से आपको एग्जिट कर देना चाहिए। जब nifty डाउ जोन्स को फॉलो करते हुए, डाउ जोन्स के फ्यूचर्स को फॉलो करते हुए ऊपर जाता है तो हम ये कहते हैं कि भाई ये तो फॉलो कर रहा है, और जब nifty डाउ जोन्स के फ्यूचर्स नीचे जाने के बावजूद ऊपर जाता है तो हम ये कहते हैं कि nifty डोमेस्टिक इकोनॉमी को फॉलो करता हुआ नजर आता है। काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजिंग है, तो इसके रियल रीजंस क्या है? तो रियल रीजंस यहाँ पर आपको डिमांड एंड सप्लाई में नजर आता है। देखिए पिछले 20-25 सालों में मार्केट जब भी आप देखेंगे, Indian Market और फॉरेन मार्केट्स आपको सिंक्रोनाइज में नजर आते हैं। अगर एक ऊपर जाता है दूसरा भी ऊपर जाता है, तो जनरली हमारी मार्केट आपको फॉलो करती हुई नजर आई है। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि मार्केट फॉलो कर रही है मतलब इकोनॉमी भी फॉलो कर रही है। इकोनॉमी में कई बार आपको चेंजेस देखने को मिलते हैं। यूएस बहुत अच्छा कर रहा है या फिर यूएस खराब कर रहा है, फिर भी हम अच्छे कर रहे हैं, ऐसा सिचुएशन देखने को मिलता है। लेकिन फिर भी मार्केट्स जो है वो हमारे सिंक में ही रहते हैं। लेकिन अभी चेंज क्या हो चुका है, हमारी इकोनॉमी अच्छी है, लेकिन अभी साथ में आपको यहाँ से डिमांड भी देखने को मिल रही है। retail investors की तरफ से आपको खरीदारी होती हुई नजर आती है, इसीलिए एफ आई एस के सप्लाई को अभी हम डाइजेस्ट कर पा रहे हैं। ये मेन रीज़न नज़र आता है कि हमारी मार्केट अभी फिलहाल काफ़ी स्ट्रांग देखने को मिली है। भले ही मार्केट यूएस की अंडर परफॉर्म कर रही है, फिर भी हमारी मार्केट अच्छी है, क्योंकि अभी यहाँ पर आपको डिमांड काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है। दस बारह हज़ार करोड़ की तो मंथली एसआईपी होती हुई नजर आती है। नमस्कार सर जी, लंबी अवधि के लिए 15-20 साल Portfolio बना लिया हो, फिर वहां पर बाय ऑन डिप करना हो तो कौन से स्टॉक्स में करना चाहिए, जो अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं या फिर जो सेक्टर गिर रहे हैं वहां पर निवेश करना चाहिए, एलोकेशन का ध्यान रखते हुए। तो बहुत ही अच्छा सवाल आपने पूछा है। तो जब भी इस प्रकार से सिचुएशन होती है तो देखिए, कोई भी अच्छा स्टॉक हो, अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, वहाँ पर प्रेफर तो करना ही चाहिए निवेश करना। और वहाँ पर कैसा रहता है, कंटिन्यूसली कोई स्टॉक ऊपर नहीं जाता है, आपको नीचे आता हुआ नजर आता है, दस पंद्रह बीस परसेंट का करेक्शन बीच में होता रहता है, तो वहाँ पर आप निवेश कर सकते हैं। बाकी अगर कोई सेक्टर बहुत ही ज़्यादा अंडर परफॉर्म कर रहा है तो उसका रीज़न ढूंढने की कोशिश करनी चाहिए। कोई स्टॉक आपके Portfolio में अगर कंटिन्यूसली नीचे जा रहा है तो ध्यान देना चाहिए कि कंपनी अगर ख़राब हो गई है, फंडामेंटल्स ख़राब हो गए हैं, तो वहाँ पर निकल जाना चाहिए। लेकिन अगर ऐसी कोई सिचुएशन है कि भाई कंपनी तो अच्छी है लेकिन समय ख़राब है, तो वहाँ पर निकलने की ज़रूरत नहीं है, वहाँ पर उल्टा आप थोड़ा बहुत निवेश करने के बारे में सोच सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर आईटी सेक्टर है, आईटी सेक्टर की जो हमारी कंपनीज हैं टीसीएस, इन्फोसिस, ये कोई खराब कंपनीज नहीं है, लेकिन उनका समय थोड़ा ख़राब चल रहा है क्योंकि उनका मेन बिजनेस यूएस से आता है, यूएस में थोड़ी प्रॉब्लम चल रही है। तो इस हिसाब से ध्यान रखते हुए आप डिसीजन ले सकते हैं। Should retail investors even bother to invest in stocks directly? क्या यहाँ पर हमें इन्वेस्टमेंट डायरेक्टली करना चाहिए, सिर्फ इंडेक्स फंड में ही खरीदारी करनी चाहिए, क्योंकि इंडेक्स को कोई बीट नहीं कर पा रहा है, तो क्यों रिस्क करे और क्यों हमें टाइम वेस्ट करना चाहिए इंडिविजुअल स्टॉक पिकिंग में? तो देखिए, आपने सही कहा है कि ज़्यादातर लोग इंडेक्स को बीट नहीं कर पाते हैं। इंडेक्स फंड में निवेश करना सेफ भी रहता है और टाइम भी आपका बचता है, आपको ज़्यादा कुछ मेहनत भी नहीं करनी पड़ती है। ज़्यादा क्या, मेरे हिसाब से कुछ मेहनत नहीं करनी पड़ती है। एनएसई खुद डिसाइड करेगा कि भाई nifty 50 में कौन से स्टॉक्स आपको डालने हैं, नहीं डालने हैं, तो हमें तो सिर्फ वहां पर बटन दबाना है, पैसा होना चाहिए निवेश करने के लिए। लेकिन जब आप इंडिविजुअल स्टॉक्स के बारे में बात करते हैं तो वहां पर अपॉर्चुनिटी भी ज़्यादा रहती है। आप कह रहे हैं कि भाई टाइम क्यों वेस्ट करना चाहिए? देखिए, जब हम इन्वेस्टमेंट करते हैं, सिंपल सी बात है, ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करेंगे तो ज़्यादा रिटर्न बनेगा। परसेंटेज में नहीं, मैं एब्सोल्यूट टर्म्स में बात कर रहा हूँ कि अगर मैंने एक लाख डाला है, आपने दस लाख डाला है, आपके पैसे ज़्यादा बनने वाले हैं। सेम इंस्ट्रूमेंट में डाला है, एब्सोल्यूट टर्म्स में आपके पैसे ज़्यादा बनने वाले हैं। तो हम यहाँ पर जब इंडिविजुअल स्टॉक पिकिंग करते हैं तो वहाँ पर अपना पैसा तो डालते हैं, साथ में टाइम भी डालते हैं, एनर्जी भी डालते हैं। तो जब इन्वेस्टमेंट ज़्यादा रहता है तो रिटर्न्स भी आपको ज़्यादा देखने को मिलता है। इसीलिए जो फुल टाइम इन्वेस्टर्स हैं, फुल टाइम ट्रेडर्स हैं, वो पार्ट टाइम इन्वेस्टर या फिर पार्ट टाइम ट्रेडर से जनरली अच्छा परफॉर्म कर पाते हैं।
तो इंडिविजुअल स्टॉक्स में निवेश करना वेस्ट ऑफ टाइम नहीं है, लेकिन वहाँ पर अगर आप टाइम निवेश करते हैं, आप में वो स्किल सेट है, तो ऑफकोर्स आप यहाँ पर अच्छा पैसा बना सकते हैं, क्योंकि रिस्क रिवॉर्ड रेशियो भी आपको यहाँ पर अच्छा मिल जाता है। रिस्क भी कंपेरेटिवली हायर रहता है। इंडेक्स फंड में रिस्क काफ़ी ज़्यादा कम रहता है, आपका वहाँ पर ड्रॉडाउन ज़्यादा नहीं होगा। अगर मार्केट गिरती है तो nifty बीस परसेंट गिरेगा तो इंडिविजुअल स्टॉक चालीस पचास परसेंट भी गिर सकते हैं, लेकिन जब nifty दस परसेंट बढ़ेगा तो ये सारे स्टॉक्स आपको तीस चालीस परसेंट भी बढ़ते हुए नजर आ सकते हैं। तो यहाँ पर डिपेंड करता है आप स्किल सीख के अगर कर रहे हैं तो इंडिविजुअल स्टॉक पिकिंग में आपको अच्छे रिटर्न्स मिल सकते हैं, लेकिन ऑफकोर्स आपको टाइम देना ही पड़ेगा, टाइम देना पड़ेगा, एनर्जी देना पड़ेगा, नया नया बहुत कुछ सीखना पड़ेगा, जबकि इंडेक्स फंड में ये कुछ नहीं करना पड़ता है। तो अगर आप ज़्यादा टाइम नहीं दे सकते हैं तो इंडेक्स फंड आपके लिए बेहतर है। लेकिन अगर आप यहाँ पर काम करना चाहते हैं, share market में करियर बनाना चाहते हैं, फुल टाइम इन्वेस्टमेंट यही एज अ करियर ऑप्शन लेना चाहते हैं, तो ऑफकोर्स आपको इंडिविजुअल स्टॉक पिकिंग सीखना पड़ेगा और वहां पर टाइम भी देना पड़ेगा। Right price to sell Amara Raja battery, GLS, Jubilant pharma, Bajaj consumer, India mart. तो इंडिया मार्ट पर तो देखिए आज ही हमने वीडियो बनाया है, आप वो रेफर कर सकते हैं। अमर राजा बैटरी के बारे में बात करें तो स्टॉक में 670 से करके 700 का एक रेजिस्टेंस का एरिया है, ये इंपॉर्टेंट लेवल है। अभी यहाँ पर स्टॉक में ऑलरेडी ब्रेकआउट हुआ, स्टॉक नीचे आया, अगर ये ऊपर जाता है तो आप यहाँ पर सेल कर सकते हैं। अभी चांसेस कम है क्योंकि स्टॉक ऑलरेडी एक बार हिट करके वापस नीचे आ चुका है, लेकिन अगर स्टॉक जाता है, स्टॉक ऊपर जाता है तो 700 के लेवल पर बेच सकते हैं, फिर 800 का भी एक रेजिस्टेंस नजर आता है। जीएलएस के बारे में बात करें तो जीएलएस में अप्रॉक्सीमेटली 500 का लेवल एक रेजिस्टेंस की तरह नजर आता है, तो अगर ये प्राइस मिलता है तो ये काफ़ी अच्छा प्राइस रहेगा जहां पर आप सेल ऑन राइस कर सकते हैं। जुबिलेंट फार्मा के बारे में बात करें तो यहाँ पर 500 का प्राइस नजर आता है जो कि सेल ऑन राइस का लेवल है। बजाज कंज्यूमर के बारे में बात करें तो आपको एक ट्रेंड लाइन नजर आएगी, ये ट्रेंड लाइन अप्रॉक्सीमेटली आपको 200 के करीब नजर आएगी, 200 पर एक हॉरिजॉन्टल रेजिस्टेंस भी है, तो ये कुछ लेवल है जहां पर आप सेल ऑन राइस करने के बारे में सोच सकते हैं। Please share your opinion on Bajaj Finance bought at 6900। तो आपने 6900 पे बजाज फाइनेंस को खरीदा है तो स्टॉक तो अच्छा ही है ऑफकोर्स। यहाँ पर देखिए ब्रेकआउट देखने को मिला, स्टॉक आपको बेस बनाकर नीचे आता हुआ नजर आया, स्लोली करेक्शन देखने को मिला, जहाँ से ब्रेकआउट हुआ था उसी लेवल पर स्टॉक आ चुका है, तो यहाँ से आपको रैली देखने को मिल सकती है। अच्छे स्टॉक को खरीदा है और 6900 एकदम कोई ख़राब प्राइस भी नहीं है। कंटिन्यू होल्डिंग आप करने के बारे में सोच सकते हैं। इनफैक्ट अगर आप और ख़रीदना चाहते हैं तो और ख़रीदने के बारे में भी सोच सकते हैं। तीन हफ्ते से इसका हाई सेम है, अगर ये हाई क्रॉस होता है तो स्टॉक आपको 7000 की तरफ बढ़ता हुआ नजर आ सकता है। मैप माई इंडिया एफले में क्या करना चाहिए, क्या ये स्टॉक हज़ार रुपये के नीचे आ सकता है और नेक्स्ट सपोर्ट क्या रहेगा। मैप माई इंडिया में आप देख सकते हैं एक्चुअली हज़ार रुपये का लेवल टारगेट है, क्योंकि स्टॉक में जिस हिसाब से ये रेंज बनी थी 1250 से 1500, ये रेंज आपको टूटती हुई नजर आई। ये 250 पॉइंट की रेंज थी, तो इतना ही हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इतना तो एटलीस्ट ये गिर ही सकता है, तो उतनी गिरावट ऑलरेडी हो चुकी है। अभी यहाँ से थोड़ी बहुत रैली देखने को मिल सकती है, रिकवरी देखने को मिल सकती है, स्टॉक वापस नीचे जा सकता है, लेकिन अभी हम थोड़ा बहुत कॉन्सोलिडेशन एक्सपेक्ट करेंगे। टेक्निकल टारगेट्स ऑलरेडी अचीव हो चुके हैं, हज़ार के नीचे सपोर्ट किया है तो देखिए स्टॉक का ये ऑल टाइम लो है, तो नीचे कोई सपोर्ट तो हम नज़र नहीं आता है।
एफले के बारे में बात करें तो एफएल में आप देख सकते हैं किस प्रकार से आपको यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन नजर आती है। स्टॉक में क्लियरली वीकनेस देखने को मिल रही है। 1150 के करीब एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस भी नजर आता है। तो यहाँ से अगर स्टॉक वापस नीचे आता है तो हज़ार रुपये के लेवल के नीचे ये जाता हुआ नजर आ सकता है। और अगर ऐसा होता है, हज़ार रुपये का लेवल टूट जाता है, तो स्टॉक आपको साढ़े सात सौ, आठ सौ की तरफ बढ़ता हुआ नजर आ सकता है। Colgate Palmolive versus H U L versus Nestle, तो देखिए यहाँ पर अगर आप निवेश करना चाहते हैं तो मैं तो प्रेफर करूँगा कि एच यू एल नेस्ले में आपको निवेश करना चाहिए। एच यू एल नेस्ले में अगर आपके पास जो एस नेस्ले का जो प्राइस है, हाई टिकट प्राइस है, मतलब उन्नीस बीस हज़ार ऐसा वो शेयर है, तो वहाँ पर अगर आप निवेश नहीं कर सकते हैं तो एच यू एल में प्रेफर कीजिए। कोलगेट में कंपेरेटिवली कम प्रेफर करेंगे तो मेरे हिसाब से ज़्यादा अच्छा रहेगा। स्टॉक में ग्रोथ प्रॉस्पेक्ट्स आपको काफ़ी कम होते हुए नजर आते हैं। फिलहाल स्टॉक भी काफ़ी ज़्यादा आपको अंडर परफॉर्म करता हुआ नजर आता है। एक एच यू एल काफ़ी अच्छा है और दूसरा नेस्ले भी टेक्निकली भी नेस्ले एक्चुअली थोड़ा बहुत ज़्यादा अच्छा नजर आता है। आई होप आपकी वीडियो पसंद आता है, कुछ सीखने को मिलता है। Thank you, stay happy, happy investing.